hi guys welcome back to my channel मैं हूं सुबम और मेरे channel पर पिरसे एक आपको स्वागत है एक weight loss को topic है because मेरा channel ही weight loss related है जो लोगों के बोलते हैं that weight loss weight loss यह channel related है to your weight loss and health यहां पर आपको beauty or hair care यह उसके videos नहीं मिलेगे उसके लिए मेरे second channel पर जाना पड़ेगा तो आप बहाँ पी जाके कर सकते हैं लेगिन यहां से मैं सिर्फ आपको हेल्से रिलेटेड वीडियो ही बनाती हूँ तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ जैसे कि मैंने बोला था कि आप लोग एक तो लहसुन वाला गर्मियों में लीज़े उसका जो है वीडियो भी मैंने अप्लोड कर चुकी हूँ वह मौनिंग डिंग लीज़े आपको पूरी सर्दियो भर अजवाइन का पानी लेना ह और अमेजिंग वाटर है अगर बताने बैठों तो दो से तीन घंटे का यह वीडियो चला जाएगा और उस वाटर को आपको लेना है और उस वाटर से आपका जो भी आपने खाया है जो भी आपने खाया है उसकी जितनी भी कैलोरी जो तुरंत बर्ण करेगा आपका पेट बहुत अच्छे से क्लीन करेगा इवन अगर आपने पूरी भी खाया हुआ है इवन अपने शादी का भी खाना खाया है विकॉष सादियों का सीजन है तो तीन टाइम आपको वह ड्रिंक लेना है तुरंत तुरंत आपके पेट से जो भी गंदी की जमा हो गई थी आतों में किलो वजन गया गया है तो आप सो सकते हैं कितना अच्छा ड्रिंक है तो ट्राइ तो जरूर करिएगा एक बार और में साथ रिव्यू भी जरूर शेयर करिएगा जो लोग यह नेगेटिव कमेंट करते हैं उनके मुँपर एक तमाचा भी होगा यह सो कमेंट जिनको भी फा पर बात करती हूँ और चलीए चलते हैं वीडियो की तरफ लेकिन उससे पहले जैसे कि मैंने आपको बोला कि मैं इस समय हैस्ट्राग WOMEN HYGENE पर वीडियो बना रही हूँ तो इसका एक यह सेंग्ड जो है मैं बोरी हो कि मैं समय बना रही हूँ तो आज मैंने पिर से सोचा क कुए आपको के बारे मी बताओं तो मैं आज बात कर रही हूं मैं यहां अगे मैं बात कर रहा हूं मेंस्टॉल कप के जो मुझे यूज़ करते हूए एक साल हो चुका है मैंने पहले बड़ा वाला मंगाया था फिर उसकी बाद वो मुझे थोड़ा सा बड़ा लगा अपनी साइस के अकॉर्डिंग तो फिर मैंने एक छोटा वाला मंगवाया तो साइस का इशू हो सकता है लेकिन जैसे कि जो लोग मेरी तरह हैं वो यह स्मॉल स मेंस्ट्रॉल कप मंगवा सकते हैं और आज मैं जैसे मैं लास्ट राइम आपको डेमो के थ्रू यानि एक वीडियो क्लिप के थ्रू दिखाया था कि यह किस तरह से आपके बॉड़ी पार्ट के अंदर जाएगा आज मैं आपको मतब की मैनुमली करके दिखा यह इस तरह आ इतनी सिक पार्ट या पी बॉड़ी पार्ट से बहां निकलेगा आपको इसे ऐसी सीधे निकालना है अपने जो पॉटी पॉट है उसमें इसे हटा देना है इसके बाद फिर गरम पानी से यूज़ करके आपको इंसर्ट कर लेना है और यह आपका दस साल चरने मैं मोटी कंपनी की बात नहीं कर रही हूँ I don't know लोगों को उससे भी फायदा हो और लेकिन मैं यहां पे as a trust के base पे आप लोगों को चीज़े बताती हूँ तो यह इसलिए भी important है कि मैं यूज़ कर रही हूँ I think मैंने दूसरी कंपनी का यूज़ नहीं किया तो मैं नहीं बता सकती म मैं उसे चलने में प्राइन में प्राश्यंगों करने में प्रॉबर्म मेंagainगी कोई भी उसने किसी में सैटा है ठार टाश्यंगाव m है तो में में भर्षी कर लीक् costume के बराएन पर नहीं इसलियें का युए टीचर हो विवेन आप एक ओपिस वर्कर हो सब के लिए Armenian वाला ह ठीक है तो एक बार जरूर करिएगा मेरे कहने से उसके बाद आप मुझे भरभर के दुआएं देने वाले हो आई आप गारंटी के साथ जिसने भी यह यूस कर लिया है मुझे आपके बहुत ही अच्छा सा रिफ्रेंस दिया है और बहुत ही जल्दी मैं उन लोगों से भी आपको मिलवाऊंगी जिनों ने इसे यूस किया है और अमेजिंग वर्क देखा है बटाई ग्लास है तो मैंने भर के लिए वहना हाफ ग्लास वॉटर चाहिए आपको और चाहिए आपको त्रिफ्ला जोड़ सुबह ब्रेक पास्ट के बाद लंच के बाद एंड डिनर के बाद आपको इस तरह से लेना है वन टिबल स्पूस से थोड़ा सा कम आपको त्रिफ्ला वॉटर डालना है और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको इसे ऐसे खाने के 5-10 मिनट बाद आप ये कर लिजे और जैसे कुछ लोगों की शिकायत आती है कि उन्हें त्रिफ्ला ऐसे नहीं फायदा करता है तो आप बॉयल करके भी ले सकते हैं वरना आप इस तरह से लीजे पूरे होल्डे और देखे कि कितना अच्छा बैंट मिलता है और बहुत से लोग इसको अल्रेडी लाब उठा चुके हैं तो बहुत अच्छे से मिक्स करिएगा फिर से मेंशन करना चाहती हूं कि जिनको भ करेंगा और यह जो ट्रिफला चुन है इसके बेनिफिट में बताने बैट जाओंगी तो दो से चार दिन लग जाएंगे लेकिन एक बार इसे इस तरह से ट्राइ करिए का जैसे मैंने बताया मैंने कुछ लोगों को बोला और ने ट्राइ कि दो से तीन दिन में एक स्टेट क्योंकि आपकी बोडी में कुछ रही ने जाएगा सिर्फ जो अच्छे पार्ट है वो अब्सार अब्सार कर लेगी कैलोरी इस गंदे पार्ट वो सारे त्रिफला आपकी बाहर निकाल देगी वो भी ढूंड रूंके है और इवन जो पहले से चर्भी जमा है गंदी की जमा झाल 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 झाल